हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग?
हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, जय माता दी आप सभी को। सो, आज की वीडियो में हर बार की तरह फिर से आप लोगों का जो है बहुत बहुत स्वागत है एक यूज़फुल इन्फॉर्मेशन से भरी हुई वीडियो जो कि बहुत ही हेल्दी है, यानी इसके जो हेल्थ बेनिफिट्स हैं बहुत ज़्यादा हैं। सो weight loss के लिए तो है ही, और भी बहुत सारे फ़ायदे मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो में आज हम पूरी जानकारी लेने वाले हैं कि ये पत्ते कहाँ मिलते हैं, कौन से पत्ते हैं, इनका सेवन कैसे किया जाए और किन किन तरीक़ों से किया जा सकता है। तो सबसे पहले तो बता दूँ, इसे करी लीव्स बोला जाता है, इसे हिंदी में हम कढ़ी पत्ता भी बोलते हैं। कढ़ी पत्ता बोलने का एक रीज़न है क्योंकि बिल्कुल जैसे हमारी कढ़ी होती है ना बेसन वाली, तो अगर आप इस पत्ती को तोड़कर स्मेल करेंगे तो बिल्कुल एग्जैक्टली आपको हंड्रेड परसेंट कढ़ी जैसी ही खुशबू आएगी, इसलिए इसे कढ़ी पत्ता बोलते हैं। साउथ इंडिया में बहुत यूज़ होता है, इसकी चटनी बनती है, तड़का तो लगता ही लगता है। नॉर्थ इंडिया में भी अब लोग खूब खाने लगे हैं, जैसे कि आप जानते ही हो कि हमारा जो सांभर हो गया, डोसा हो गया, इसकी जो चटनियाँ हो गई, मसाले हो गए, या फिर पोहा हो गया, दाल हो गई, कढ़ी हो गई, इनका जो तड़का है वो करी पत्ता के बिना अधूरा है। इसके अलावा सिर्फ करी पत्ते की चटनी भी बनती है जो कि बहुत टेस्टी और बहुत हेल्दी होती है। इसके अलावा जो है इसके जो ये पत्तियाँ हैं ना, ये गुणों से भरपूर हैं, कूट कूट कर इनमें गुण भरे हुए हैं। तो आज हम यही जानेंगे कि करी पत्ते जो है हमारी सेहत को किस तरीके से दुरुस्त करने में हमारी हेल्प करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको जो है यहाँ पर मैं फ्रेंड्स बता दूँ कि ये जो करी पत्ते हैं इनमें antioxidant, anti inflammatory, anti microbial और न्यूट्रिएंट्स बहुत सारे जो है बहुत ही ज़्यादा पाए जाते हैं, जो हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं। हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ये बहुत इजी बनाते हैं, फास्ट बनाते हैं, इसीलिए इसे खाने में यूज़ किया जाता है ताकि जो हमारा खाना है वो हेल्दी हो जाए और डाइजेस्ट करने में जो है फास्ट हो, जल्दी जल्दी से हमें पचने लगे वो खाना। तो आज हम जो सेवन करने वाले हैं पे, पेट का वज़न यानी चर्बी घटाने के लिए, ओवरऑल बॉडी का वज़न घटाने के लिए, तो उसके लिए आपको खाली पेट इनका सेवन करना होता है। वैसे आप दाल सब्जी में तड़का लगा के तो खा ही सकते हो, लेकिन खाली पेट इनका किस तरीके से सेवन करना होता है वो हम इस वीडियो में आगे जानेंगे। तो इससे पहले जो है इसके अलावा भी यहाँ पे बता दूँ आपको कि अगर आप ये जो मैं आपको यहाँ पे बताने जा रही हूँ, जो नुस्खा बना के दिखाऊंगी, ये नुस्खा अगर आप इसका सेवन करते हो तो अगर आपसे बालों से रिलेटेड यानी हेयर प्रॉब्लम जो है वो सारी सॉल्व हो जाएंगी। चाहे आपके बाल घने ना हों, काले ना हों, झड़ रहे हों, इस तरीके की जो बाल दो मुँहे वाली जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। अच्छा, करी पत्ते की बात एक और बहुत अच्छी है बालों के लिए, हेयर प्रॉब्लम्स के लिए। आप इसे खा के भी यूज़ कर सकते हो और बालों में लगा के भी यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपको लगता है कि बालों, अगर आप बालों में लगाओगे इसे तो आपको सिर्फ बालों के लिए ही फ़ायदा मिलेगा, लेकिन अगर आप इसे खाओगे तो आपके जो है पूरी बॉडी को भी फ़र्क पड़ेगा इससे, यानी कि न्यूट्रिएंट मिलेंगे और आपके बाल भी अच्छे हो जाएंगे। चलो देख लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें एक गिलास पानी चाहिए और गैस पे चढ़ा लिया है पानी को, गैस ऑन कर दी है। अब ये जो कड़ी पत्ते हैं ना, ये कड़ी पत्ते ले लेने हैं आपको 10 से 12 के करीब, और इन्हें इसमें तोड़ करके डाल देंगे हम, क्योंकि पत्ते थोड़े बड़े भी हैं और तोड़ के डालने से इनका जो पोषक तत्व है, जो न्यूट्रिएंट्स है, पानी में जल्दी आएगा। और अब आप देखोगे कि जैसे जैसे आप इसे, अच्छा पत्ते पहले आपको अच्छे से धो ज़रूर लेने हैं। तो अब हमें इस पानी को उबालना है इन पत्तों के साथ में। तो बस 8 से 10 पत्ते जितना हम एक बार में तड़के में यूज़ करते हैं, ऑलमोस्ट उतने ही पत्ते आपको एक गिलास पानी के साथ में इसे पका लेना है। और फिर हम देखेंगे कि किस तरीके का तैयार होता है और इसका सेवन कैसे होता है, इसके और भी क्या फ़ायदे हैं। ये सच में बहुत ही ज़्यादा मैजिकल और ड्रिंक है, फ़ैट कटर इसको मानते हैं। weight loss के लिए तो बहुत चमत्कारिक है, साथ ही साथ में हेयर फॉल के लिए, हेयर लॉस के लिए भी ये उतनी ही बेनिफिशियल है। मैंने इसका सेवन किया हुआ है और इसका सेवन और भी बहुत तरीके से होता है, तो इसके और भी वीडियो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ जाके देख सकते हो। हेयर प्रॉब्लम, weight loss से रिलेटेड असरकारी वीडियो अगर आप देखना चाहते हो जिनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और उनका फ़ायदा होता ही होता है, सो आपको जाना पड़ेगा मेरे चैनल पर और वहाँ जाके देख लीजिए। अभी तक नहीं किया सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आगे आप भूल जाएंगे। अब आप देख सकते हो पानी का जो कलर है वो हल्का सा ग्रीनिश होने लगा है, हरा हरा होने लगा है। एक बार इसे अच्छे से मिला देंगे। अब आप यहाँ पे कलर देखिए, 3 से 4 मिनट हो चुके हैं इसे बॉयल होते हुए मीडियम फ्लेम पर। तो गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इसे हम छोड़ देंगे थोड़ा ठंडा होने के लिए। करीब करीब आप इसे 3 से 4 मिनट के लिए तो छोड़ ही दीजिए, इतना कि आपके पीने लायक हो सके। और एक बार आप इसका देखिए, सारा जो पत्तों का, अब पत्ते जो हैं वो बेकार हो चुके हैं, पत्ते बेजान हो चुके हैं, इसका सारा न्यूट्रिएंट इस पानी में आ चुका है। चलो बात करते हैं आगे की। पानी जब ठंडा हो जाए थोड़ा सा तो हम इसे छान लेंगे एक गिलास में, एक कप में, लगभग 200 सौ एम एल के जितना तो आपको इसका इंटेक लेना ही लेना है।
पानी तो छन चुका है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये लगता कैसा होगा पीने में, तो भाई ये बहुत ही अच्छा लगता है पीने में, इस पर कोई बुरा टेस्ट नहीं है, बल्कि आपको बहुत ही अच्छा Green Tea से तो बहुत ही बेहतर आपको लगेगा, क्योंकि Green Tea जो है बहुत कम ही लोगों को उसका टेस्ट पसंद आता है, उसे पीना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, थोड़ा सा उसका टेस्ट अजीब सा होता है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा है। इसमें आपको किसी भी चीज़ की बहुत ज़्यादा हार्श स्मेल नहीं आएगी, टेस्ट नहीं आएगा, लेकिन ये पानी बहुत ही ज़्यादा मैजिकल है। तो अब आपको करना क्या है कि सबसे पहले मैं ये बता देती हूँ कि weight loss अगर कर रहे हैं तो इसे किस तरीके से लेना है। तो अगर weight loss कर रहे हैं तो इस पानी को आपने सुबह खाली पेट लेना है और इस पानी को पीने के आधे घंटे बाद तक आपको कुछ भी खाना या पीना नहीं है। जाहिर सी बात है weight loss कर रहे हैं तो जो मिल्क और शुगर वाली चाय है वो छोड़ दीजिए, आज से आपकी यही चाय है, यानी कि curryleavestea, इसे हम कड़ी पत्ता की चाय या कड़ी पत्ता की ड्रिंक भी बोलते हैं या detoxwater भी बोलते हैं। ये हमारी बॉडी को डिटॉक्स करने का काम करता है। सबसे बड़ी बात, आपका वजन कम क्यों नहीं होता है? क्योंकि आपका मेटाबॉलिज्म लो, स्लो है, बूस्ट नहीं है, फास्ट नहीं है। तो जैसे ही आप इसे पीना शुरू करते हैं, कुछ ही दिनों में आपका जो मेटाबॉलिज्म है वो बेहतर हो जाता है। जो भी आप खाते हो वो बहुत अच्छे से पचता है। जब वो जल्दी से डाइजेस्ट होगा तो इसका मतलब है कि आपका जो वेट है वो भी तेज़ी से घटना शुरू हो जाता है। जब खाना हमारा जो पाचन क्रिया होती है ना, वो अगर धीमी होती है तो हमारा जो वेट है वो तेज़ी से बढ़ता है। आप एक से दो दिन में ही एक किलो के लगभग वज़न गेन कर लेते हो, यानी बढ़ जाता है आपका। तो ऐसा आपका जो पाचन शक्ति है वो कमज़ोर होने की वजह से है। तो ये जो ड्रिंक है, है ये पाचन को दुरुस्त करती है, आपका मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करती है। ये जब आप हल्की गरम-गरम पीते हो तो आपका जो जमा फैट है वो पिघला कर बाहर निकालता है, यानी कि फैट बर्न होने लगता है। इस ड्रिंक को आपने हल्का गर्म ही पीना है, बहुत गर्म नहीं और बहुत ठंडा भी नहीं, एकदम बीच का होना चाहिए कि जिसे आप पी सकें अच्छे से। साथ ही साथ में मॉर्निंग सिकनेस, यानी कि ज़्यादातर लोगों के साथ देखा होगा आपने कि सुबह उठने के बाद में उनको अजीब सा महसूस होता है, मतलब आलस सा महसूस होता है, तबीयत ख़राब जैसा लगता है, शरीर में एनर्जी नहीं लगती है, उनको हल्का फीवर लगता है या शरीर में कहीं हल्का दर्द जैसा महसूस होता है, कुछ इस तरीके का। या कई लोगों को सुबह उठने के बाद में उल्टी सी आती है, जो मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम है। तो आप अगर इसका सेवन करते हो तो उससे आपको मॉर्निंग सिकनेस से छुटकारा मिल जाता है। बाल बहुत ही अच्छे होते हैं, पहले ही बता चुकी हूँ, बाहरी नहीं अंदरूनी पूरी बॉडी को डिटॉक्सीफाई कर देता है, पूरी बॉडी को अच्छा कर देता है। ये जो पानी है रोज़ाना खाली पेट पीने से एंटीऑक्सीडेंट और अमीनो अमीनो एसिड्स मिलते हैं आपको इस ड्रिंक से, जो कि हमारा जो स्कैल्प है, जो बालों की जड़ें हैं, उनको मॉइस्चराइज रखता है, जिसकी वजह से डैंड्रफ की प्रॉब्लम भी कम होती है और आपके जो बालों के गिरने की जो प्रॉब्लम है वो भी कम हो जाती है। और जो बाल जिन लोगों के जो है समय से पहले सफ़ेद होने लगते हैं, उसके लिए भी ये ड्रिंक बहुत ही चमत्कारिक है सफ़ेद बालों के लिए।
इसी के साथ साथ कोलेस्ट्रॉल आज की डेट में बहुत बढ़ रहा है। बाहर का जंक फ़ूड, गंदे तेल में बना हुआ खाना, स्ट्रेस लेवल, इन सारी चीज़ों से जो है, जो कोलेस्ट्रॉल हमारा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक जैसी समस्याएँ हो रही हैं। आजकल आप खूब देख रहे हो न्यूज़ में जो है, बहुत लोग एक्सरसाइज वगैरह कर रहे हैं, उसके बाद भी जो है उनको हार्ट अटैक आ जा रहा है। बॉलीवुड से भी देखो बीच बीच में आती रहती हैं बैड न्यूज़ की हाँ इतनी कम उम्र के थे और हार्ट अटैक से मर गए। तो कोलेस्ट्रॉल जो है, इसे यानी कि एलडीएल जिसे हम बोलते हैं बुरा कोलेस्ट्रॉल जो है, उसे बढ़ने से ये रोकता है। क्योंकि इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं तो इस पानी को पीने से कोलेस्ट्रॉल लेवल भी आपका जो है थोड़ा जो है कंट्रोल में आने लगता है। डाइजेशन तो बहुत अच्छा ही होता है। तो जब भी आपको लगे कि आपका पेट में हल्का दर्द हो रहा है, पेट में कब्ज जैसा महसूस हो पेट साफ़ नहीं हो रहा है, पेट फूल रहा है तो आप तुरंत ये पानी बनाइए और इसे थोड़ा थोड़ा करके पी लीजिए। आप देखेंगे कि पंद्रह बीस मिनट बाद आपको बहुत रिलैक्स मिलेगा और गैस भी रिलीज होने लगेगी और आपका डाइजेशन भी थोड़ा इससे फास्ट हो जाएगा, बेटर हो जाएगा। सो, ये था हमारा जो है करी लीव्स के बारे में ढेरों इन्फॉर्मेशन। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होंगी और आप ज़रूर कीजिए। Weight loss कर रहे हैं तो यकीन मानिए इसको पीजिए, अपना मेटाबॉलिज्म दुरुस्त कीजिए। उसके बाद में आप एक्सरसाइज और थोड़ी मोड़ी खाने की डाइटिंग यानी अपनी कैलोरीज़ को ध्यान में रखते हुए आप जो है सारा काम करें। इसके लिए और भी ज़्यादा वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए सब्सक्राइब करके, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिएगा, इसे शेयर करके सभी लोगों के साथ में। और उम्मीद करती हूँ आप वीडियो को लाइक कर ही दिया होगा आपने। तो चलिए आज की वीडियो में यहीं तक, फिर मैं एक अगली वीडियो में मिलूँगी आपके लिए फिर से कोई अच्छा सा घरेलू नुस्खा लेकर के, जिसके लिए आपको बाज़ार से कुछ ज़्यादा लाना ना पड़े।